पद संख्या सत्रह, सेवनटीन, गंगा स्तुति है राग रामकली में। जय जय भगीरथ नंदिनी, मुनिचय चकोर चंदिनी, नर नाग विबुध वंदिनी, जय जह्नु बालिका। विष्णुपद सरोज जासी, इस शीस पर विभासी, त्रिपथ गासी पुण्य राशि पाप छालिका। विमल विपुल बहसी बारी, शीतल त्रय तापहारी, भंवर बर विभंग तर तरंग मालिका। पुरजन पूजोपहार शोभित शशि धवल धार, भंजन भवसार भक्ति कल्पथालिका। निज तटवासी विहंग जलथर चर न पशु पतंग, कीट जटिल तापस सब सरिस पालिका। तुलसी तव तीर सीर, तुलसी तव तीर तीर, सुमिरत रघुवंश वीर, विचरत मति देहि मोह महिष कालिका। अर्थ इसका है, हे भगीरथ नंदिनी, तुम्हारी जय हो, जय हो। तुम मुनियों के समूह रूपी चकोरों के लिए चंद्रिका रूप हो। मनुष्य, नाग और देवता तुम्हारी वंदना करते हैं। हे जह्नु की पुत्री, तुम्हारी जय हो। तुम भगवान विष्णु के चरण कमल से उत्पन्न हुई हो। शिव जी के मस्तक पर शोभा पाती हो। स्वर्ग, भूमि और पाताल इन तीनों भागों से तीन धाराओं में होकर बहती हो। पुण्यों की राशि और पापों की धोने वाली हो। तुम अगाध निर्मल जल को धारण किए हो। वह जल शीतल एवं तीनों तापों का हरने वाला है। तुम सुंदर भंवर और अति चंचल तरंगों की माला धारण किए हो। नगर निवासियों ने पूजा के समय जो सामग्रियां भेंट चढ़ाई हैं, उनसे तुम्हारी चंद्रमा के समान धवल धारा शोभित हो रही है। वह धारा संसार के जन्म मरण रूप भार को नाश करने वाली तथा भक्ति रूपी कल्प वृक्ष की रक्षा के लिए थाला रूप है। तुम अपने तीर पर रहने वाले पक्षी, जलचर, थलचर, पशु, पतंग, कीट और जटाधारी तपस्वी इत्यादि सबका समान भाव से पालन करती हो। हे मोहरूपी महिषासुर को मारने के लिए कालिका रूप गंगा जी, मुझ तुलसीदास को ऐसी बुद्धि दो कि जिससे वह श्री रघुनाथ जी का स्मरण करता हुआ तुम्हारे तीर पर विचरण करे।